Jyotish Aur Jeevan में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरण में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूँ। आप किसी भी क्षेत्र के हों, आप विद्यार्थी हों, आप व्यापारी हों, आप स्व व्यवसायी हों, आप नौकरी पेशा हों, या फिर आप आध्यात्म मार्ग के यात्री हों, आप किसी भी क्षेत्र के हों, आज मैं आपको पांच ऐसे अनुभूत सूत्र बताने जा रहा हूं जिनका अनुसरण आपको प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्रदान करने की गारंटी देते हैं। उन सूत्रों में पहला सूत्र, प्रथम सूत्र है स्वयं का मोल पहचानना, स्वयं को जानना। हम में से अधिकांश हम खुद ही अपना मोल नहीं जानते, हम खुद अपना मोल नहीं पहचानते, तो फिर दूसरे हमारा मोल कैसे समझेंगे, कैसे पहचानेंगे। हमें इस बात का विश्वास होना चाहिए कि प्रकृति ने हमें विलक्षण बनाया है, अद्वितीय बनाया है। हमारे जैसा विश्व में दूसरा कोई नहीं है। हमारे अंगूठे का ये छोटा सा निशान विश्व में जितने व्यक्ति हैं किसी के भी निशान से नहीं मिलेगा। जब इतना सा पार्ट प्रकृति ने इतना विलक्षण बनाया है तो फिर दूसरा हमारे जैसा कैसे हो सकता है? जब कोई हमारे जैसा नहीं हो सकता तो फिर हम भी किसी दूसरे के जैसे कैसे हो सकते हैं? हमें ये बात पूर्ण विश्वास से समझ में आ जानी चाहिए कि हम अपने आप में अद्वितीय हैं, हम विलक्षण हैं। हमें अपनी विलक्षणता को पहचानना है, हमें उसे समझना है। और जिस दिन हम अपनी विलक्षणता को पहचान जाएंगे, समझ जाएंगे, स्वयं को स्वयं स्वयं के रूप में स्वीकार कर लेंगे, जैसे हैं वैसे ही सफलता का मार्ग खुल जाएगा। इसलिए हमें चाहिए कि हम स्व स्वयं से, अपने आप से प्रेम करें, अपना मोल समझें और अपने अपनी अपनी प्रतिभा को, अपनी विलक्षणता को समझने का प्रयास करें। दूसरा दूसरा सूत्र, अधिकांश लोग चलते रहते हैं जीवन में, धारणा होती है उनकी, कर लेंगे कुछ भी, क्या कुछ निश्चित नहीं, लक्ष्य निर्धारित नहीं होता। तो दूसरा सूत्र है कि हम हमारा लक्ष्य निर्धारित करें। हो सकता है, और विशेष करके विद्यार्थियों के साथ ये समस्या अधिक आती है, वो ये कि आसानी से वो अपना लक्ष्य निर्धारित नहीं कर पाते। ऐसी स्थिति में उन्हें माता-पिता की सहायता लेनी चाहिए, अपने अध्यापकों की सहायता लेनी चाहिए, व्यापार व्यवसाय आदि दूसरे क्षेत्रों में जो निकटतम मित्र हैं, जो अनुभवी हैं, उनकी सहायता लेनी चाहिए। और सहायता लेने के बाद जो मार्ग हम निश्चित कर लेते हैं, जो लक्ष्य हम निर्धारित कर लेते हैं, फिर उस पर किसी तरह का प्रश्न चिन्ह नहीं लगाना चाहिए। पूर्ण निष्ठा के साथ, पूर्ण विश्वास के साथ उस मार्ग पर बढ़ना चाहिए और लक्ष्य प्राप्ति का पूरा प्रयास करना चाहिए। ये जीवन के सफलता की प्राप्ति के लिए दूसरा सिद्धांत है। उस समय परिस्थितियाँ ऐसी थी, आठवीं का स्टूडेंट था मैं, एट्थ स्टैंडर्ड का, और मैंने निर्धारित किया, मैंने लक्ष्य अपना जीवन का कि मुझे टेलीफोन ऑपरेटर बनना है। मैंने ज़िंदगी में एक ही फॉर्म भरा है, एक ही इंटरव्यू दिया है और 15 अगस्त 1968 को टेलीफोन ऑपरेटर के रूप में मदनगंज किशनगढ़ जिला अजमेर में वहाँ पर अपनी टेलीफोन ऑपरेटर नौकरी ज्वाइन की। तीसरा तीसरा लक्ष्य स्वार्थी हो जाना। क्या मतलब है स्वार्थी हो जाने का? स्वार्थी होना अपने आप में एक थोड़ा सा बदनाम जैसा शब्द है, गलत हाथों में पड़ा। स्वार्थ शब्द का अर्थ होता है स्व का अर्थ, स्व यानी स्वयं अपना, और अर्थ का होता है दो मतलब में अर्थ के, एक तो होता है मतलब प्रयोजन और दूसरा होता है जानना। सांसारिक मामलों में अर्थ का अर्थ है स्वयं का प्रयोजन सिद्ध करना, स्वार्थ का अर्थ होता है मेरा अपना स्वयं के प्रयोजन को सिद्ध करने का प्रयास, यह मेरा स्वार्थी होने का मतलब है। आध्यात्मिक क्षेत्र में स्वयं को जानने का प्रयास। अभी हम सांसारिक क्षेत्र के संदर्भों में बात कर रहे हैं तो स्वार्थी होने का तात्पर्य सिर्फ इतना सा है कि जो कुछ हमने निर्धारित किया है, जो लक्ष्य हम पाना चाहते हैं, उसको पाने के लिए हम पूर्ण प्रयास करें। उसमें पाने के लिए हमें किसी तरह का कोई कंप्रोमाइज, कोई समझौता हम करने को तैयार नहीं हैं। स्वार्थी होने का यही तात्पर्य। इसमें बुराई क्या है? हमें स्वार्थी होने का इतना ही अर्थ है। चौथा सूत्र है समय की पालना, समय का मोल समझना। किसी भी कार्य के लिए हमने समय निर्धारित किया और बीच में अकारण कोई व्यवधान किसी तरह से डालने का प्रयास करता है अपने काम के लिए, हमें बिना किसी झिझक के उसको मना करना चाहिए, ना बोलना आना चाहिए। वो अकारण बिना किसी प्रोग्राम, बिना किसी कार्यक्रम के आया है व्यक्ति, अपने स्वार्थ से आया है। अगर हमने प्रायोरिटी तय नहीं की, हमने ये प्राथमिकता तय नहीं की कि क्या है मेरा स्वयं का अपने प्रयोजन के लिए समय का उपयोग करना ज़्यादा उपयुक्त है या उसके साथ जाना ज़्यादा उपयुक्त है, तो हम घाटे में रहेंगे। इसका मतलब ये है कि हम समय का मोल नहीं समझ पाए। तो हमें समय का मोल समझना है और जब भी ऐसी परिस्थितियाँ आए, कभी भी ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो, तो हमें प्राथमिकता तय करनी है, प्रायोरिटी तय करनी है कि इसके समय के उपयोग में, उपयोग करने के लिए समय को क्या ज़्यादा ज़रूरी है, हमारा कार्य या उसका कार्य। ये तय करना यदि हमें आ गया तो हम समय का मोल समझने में सफल हो गए। ये जीवन में सफलता के लिए चौथा सबसे बड़ा आवश्यक सूत्र है। पांचवा, भय और शंका, इन दोनों से रहित होकर के अपने कार्य में रत होना। प्रायः विद्यार्थियों में एक डर और भय, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना सब कुछ फेल हो गए तो। व्यापारियों में एक भय, इतना इन्वेस्टमेंट, इतना कुछ लगाया, उसके बाद फिर घाटा हो गया तो। यही डर नौकरी वालों में, दूसरे व्यवसायियों में, इष्ट मार्ग के धार्मिक यात्रा के जो यात्री हैं उनको भी इतना सब दांव पे लगाने के बाद भी इष्ट प्राप्ति नहीं हुई तो। ये जितनी भी भय हैं, ये जितनी भी शंकाएं हैं, ये मानव मन की सामान्य कमजोरियां हैं। मानव मन में पाँच हज़ार साल पहले भी ये इस तरह की कमजोरियां उत्पन्न होती थी, आज भी होती हैं, और जब तक मानव सभ्यता रहेगी ये कमजोरियां उत्पन्न होती रहेंगी। इसमें कुछ बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात है इनको निर्मूल करना, इनसे इन पर विजय पाना, इन्हें समझना और इन पर विजय पा करके अपने कार्य में रत हो जाना, यही सफलता की कुंजी है, यही मूल है, हमें वही करना है। पाँच हज़ार साल पहले अर्जुन को भी यही भय लगा, यही शंका उत्पन्न हुई और श्री कृष्ण ने उनकी शंका का समाधान किया। कुरुक्षेत्र के मैदान में अर्जुन ने हथियार डाल दिए, भयग्रस्त हुआ, शंकाग्रस्त हुआ। कृष्ण ने एक ही बात समझाई, तेरा कर्म में अधिकार है, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन। तो होता कौन है ये समझने वाला, ये जानने वाला, इस बात पर ध्यान देने वाला कि क्या होगा, जीतूंगा या हारूंगा, या इस लड़ाई से क्या फ़ायदा। तुझे कोई अधिकार नहीं है सोचने का, तेरा अधिकार केवल कर्म करने में। आज परिस्थितियों ने युद्ध की स्थिति ला खड़ी है कि है, तू केवल अपना कर्म कर, युद्ध कर। और अर्जुन ने शंका से रहित होकर के जब उसकी शंकाओं का समाधान हुआ, जब भयमुक्त हुआ, तो दूसरी तरफ कौरवों की तरफ भीष्म पितामह, गुरु द्रोणाचार्य, कुलगुरु कृपाचार्य, कर्ण, भगवान कृष्ण की संपूर्ण नारायणी सेना, इतना सब कुछ होते हुए भी पांडवों की विजय हुई, अर्जुन विजयी हुआ। क्यों? कारण कारण ये कि निर्भय होकर के, शंका से रहित होकर के और सत्य मार्ग पर होते हुए उसने युद्ध किया। यहाँ कोई हमारी लड़ाई युद्ध के बारे में संदर्भ में कोई बात नहीं हो रही, हम केवल उसको उदाहरण के रूप में देख रहे हैं। घटना कोई भी हो, बात कोई भी हो, समान रूप से लगना पड़ता है। अर्जुन के साथ कृष्ण खड़े थे, आप भी अपने कार्य के साथ जो आपका लक्ष्य है, उस समय अर्जुन का लक्ष्य हो गया था किसी भी तरह से उस लड़ाई को जीतना, और उसके मन में किसी तरह का भय, कोई डर नहीं रहा था, निकाल दिया था सारे भय, सारे डर, और उसके साथ खड़े थे श्री कृष्ण।
आप किसी भी क्षेत्र के हों, आप विद्यार्थी हों, आप व्यापारी हों, आप नौकरी पेशा हों या आध्यात्म मार्ग के अंतर्यात्री हों, अपने मन से भय को निकाल दीजिए, अपने मन से शंका को निकाल दीजिए। आप विश्वास रखिए, आपके साथ वो ईश्वर खड़ा है, आपके साथ वो खुदा खड़ा है, आपके साथ वाहुगुरु खड़े हैं, आपके साथ जीसस खड़े हैं। वो जिसे आप जिस भी रूप में जानते हैं, जिस भी रूप में आप श्रद्धा से समझते हैं, वो आपके साथ खड़ा है। जब आपके साथ वो खड़ा है जिसको हम ऊपर वाला कहते हैं, सर्वशक्तिमान कहते हैं, फिर आपको सफलता पाने से कौन रोक सकता है? आपका काम सिर्फ एक है, और वो ये कि भय और शंका से रहित होकर के अपना कर्म करना है। परिणाम के बारे में सोचने का आपको अधिकार नहीं है। आप फेल होंगे या पास होंगे, व्यापार में सफल होंगे या असफल होंगे, आपको ये सोचने का कोई अधिकार नहीं। मत सोचिए, तय मान के चलिए बिल्कुल पूर्ण रूप से कि आपकी सफलता कहीं नहीं जाएगी यदि आप निर्भय होकर के, निशंक होकर के अपना कर्म करते हैं तो आपको उसकी सहायता मिलेगी ही मिलेगी, जिसमें आप श्रद्धा रखते हैं, जिसमें आप विश्वास रखते हैं। और ये सफलता मिलने के बाद, जब आपने जो लक्ष्य आप पाना चाहते हैं उसकी सफलता मिलने के बाद, पैसा, पद, प्रतिष्ठा, ये सब आपको स्वतः प्राप्त होंगी। ये सफलता के बाई प्रोडक्ट हैं, इनके पीछे भागने की आवश्यकता नहीं है। और हो आज उल्टा रहा है। स्पेशली विशेष करके जो बच्चों का जो कैरियर की बात है, प्रारंभिक स्तर में स्टूडेंट्स को एक दौड़ अंधी में लगा दिया गया। क्या चाहिए? पैसा चाहिए, पोस्ट चाहिए, कैरियर, ये वो सारी बातें मिलेंगी कैसे, लक्ष्य क्या, उस पर कोई ध्यान नहीं, वो सेकेंडरी चीज हो गई। पैसा, पद, प्रतिष्ठा मिल ही नहीं सकती पाने की कोशिश करने पर, किसी कीमत पर नहीं मिलेंगी। ये तो सफलता मिलने पर स्वतः अपने आप मिलेंगी। तो लक्ष्य क्या होना चाहिए? हमारा लक्ष्य होना चाहिए जो हमने निर्धारित किया है उसे प्राप्त कैसे करें, बस ये यदि हुआ तो जो चाहते हैं वो तो स्वतः अपने आप प्राप्त हो जाएंगी। उसके लिए आपको अलग से कोई प्रयास, कोई मेहनत करने की आवश्यकता ही नहीं है। मैं समझता हूँ ये जो पांच सूत्र हैं, यदि आपने इनका विनम्रतापूर्वक, कठोरता से पालन किया, कड़ाई से पालन किया, जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में जो आप किसी भी क्षेत्र के हों, आप विद्यार्थी हों, व्यापारी हों, जो भी हों, आपको सफलता पाने से कोई नहीं रोक सकता।
मैंने हमारी भारतीय संस्कृति के जो ज्ञान विज्ञान हैं, जितने भी उनके उन सूत्रों को उनके तर्कसंगत वैज्ञानिक स्वरूप के साथ समझने के दृष्टि से ये चैनल मैंने बनाया। और यदि आपको ये प्रस्तुति अच्छी लग रही हो, आपके बात समझ में आ रही हो, तो आप इसका अनुसरण कीजिए, आप मुझसे जुड़िए और आप अपनों को, जिन्हें आप चाहते हैं कि उनका भी इस मामले में मार्गदर्शन उचित हो, उन्हें भी जुड़ने के लिए कहिए। इसी निवेदन के साथ मैं आपको आभार व्यक्त करता हूँ, आपका धन्यवाद देता हूँ। आपने मेरा आप वीडियो सुना, देखा। इसी के साथ आपको नमन, आपको प्रणाम।